गुड मॉर्निंग साथियों, आप देख रहे हैं PVRstudy. खबर की सत्यता के लिए बता दूं कि ये हिंदुस्तान मीडिया की वेबसाइट पर पब्लिश खबर है, जो कि 15 अप्रैल को सुबह ग्यारह बजकर दस मिनट पर अपडेट हुई है। इसमें क्या है कि Noida, आप जानते हैं यूपी में सबसे ज़्यादा कोरोना का केस यहाँ पर है और यूपी का सबसे अच्छा शहर और विकसित शहर माना जाता है Noida. लेकिन ये लॉकडाउन जो है थोड़ा सा लोगों के मन में गलत तरह से विचार और गलत तरह से भावनाएं ला रहा है। आप जानते हैं सामान्य तरह से भी लोगों को खांसी और जुकाम होता है। किसी को खांसी आ रही, किसी को जुकाम है, इसका मतलब ये नहीं कि सबकी हर किसी को कोरोना ही है। क्या बचपन में कभी जुकाम नहीं होता था आपको? क्या कभी खांसी नहीं आती थी ज़िंदगी में? लेकिन नहीं, अब इस समय कोरोना का खौफ इतना ज़्यादा बढ़ गया है कि Noida में लूडो खेलते समय चार दोस्तों में से एक को खांसी आ गई तो गुस्से में दूसरे ने गोली मार दिया। ये बड़ी दुर्भाग्यपूर्ण घटनाएं हैं दोस्तों। अगर आप लोग भी लूडो खेलते हैं तो आप लूडो ना खेलें। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि अभी अभी हाल ही में आपने देखा था कि एक पति पत्नी जो है लूडो खेल रहे थे, उसके बीच लड़ाई हुई तो पत्नी ने पुलिस बुला लिया। तो लूडो में बहुत लड़ाई होती है और ये बहुत गड़बड़ हो रहा है इस समय, जान लीजिए। आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं, ये हिंदुस्तान मीडिया की वेबसाइट पर पब्लिश खबर है कि चार दोस्त जो है लूडो खेल रहे थे ग्राम दयानगर में, ये Noida का एक गांव है। उसमें एक युवक को उस समय खांसी आ गई। खांसी आने के बाद क्या हुआ, उसका पूरा वाक्य आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। देखिए, पुलिस उपायुक्त तृतीय जोन के राजेश कुमार सिंह ने बताया कि मंगलवार देर रात दयानगर में जय, वीर उर्फ गुल्लू, परवेश और प्रशांत चार दोस्त मंदिर के पास बैठकर लूडो खेल रहे थे। इसी बीच प्रशांत को खांसी आ गई। इस पर गुल्लू तथा अन्य दोस्तों ने कहा कि वह खांसी कर कोरोना फैला रहा है। इस बात को लेकर के विवाद हो गया। उन्होंने बताया कि इस पर गुस्से में आकर के गुल्लू ने प्रशांत के ऊपर ताबड़तोड़ गोलियां चला दी। उन्होंने बताया कि गंभीर हालत में ग्रेटर Noida के एक अस्पताल में भर्ती कराया गया है और इस मामले की जांच की जा रही है। यार, लॉकडाउन ही एकमात्र विकल्प है और कोई दूसरा ऑप्शन है नहीं। आप लोग कम से कम जियो और जीने दो। लाइव हिंदुस्तान डॉट कॉम पर आप इस खबर को चेक कर सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, लेकिन आप लोगों से निवेदन होगा यार, लॉकडाउन का पालन करिए। बहुत बुरी स्थिति आने वाली है, आप सभी समझ सकते हैं। बहुत हालात गंभीर हैं। सरकार दिन रात कोशिश कर रही है कि किस तरह से हालात को सुधारा जाए। अगर आप ही लोग गड़बड़ करेंगे तो फिर कोरोना से लड़ना और मुश्किल हो जाएगा। इधर देखिए, अभी आपने देखा होगा निजामुद्दीन वालों की मामला इतना बढ़ गया कि इस वजह से जो केस है काफ़ी ज़्यादा हो गया। उसके बाद फिर ये घर के विवाद अब पुलिस किधर किधर समझाएगी, किधर किधर पकड़ेगी बताइए। आपके लिए खाना उपलब्ध कराएगी या फिर आपका दवा का जो है इलाज का प्रबंधन वो करेगी। आ, आजकल तो डॉक्टरों पर भी हमले होने लगे हैं। बताइए कहाँ कहाँ सुरक्षा करेगी पुलिस? आपके घर में भी पुलिस लगानी पड़ेगी अब।
मतलब हर एक के घर घर में भी पुलिस होनी चाहिए कि भाई लड़ाई झगड़ा ना हो। आखिर ऐसा कब से चलेगा यार? कुछ तो समझने की कोशिश करो और दोस्तों को भी समझाइए। और हाँ, ऐसा खेल ना खेलिए जिसमें विवाद होता है। मिलते हैं फिलहाल नेक्स्ट वीडियो में। सबसे अच्छा ऑप्शन आपके पास है, आप मूवी देखिए, कुछ भी देखिए, अपने मोबाइल फ़ोन में अकेले लगे रहिए, लड़ाई झगड़ा वाले मैटर में मत करिए, कुछ भी मत करिए और लॉकडाउन का पालन करिए। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। जय हिंद, जय भारत।